हमारे हेयर कट में बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंस रखता है हमारा स्टाइलिंग, हमारा Blow dry. तो जैसे कि आप लोग को पता है कि आप लोग कितने भी अच्छी तरीके से हेयर कट कर लो, जब तक आप लोग स्टाइलिंग या फिर Blow dry वगैरह नहीं करोगे आप लोग को एक बेहतरीन सा बेस्ट लुक नहीं मिलेगा। तो जी हाँ, मैं आप लोग के लिए स्टाइलिंग का एक बहुत ही बेस्ट रिजल्ट वाला लुक लेकर आ गया हूँ। तो चैनल पे नए हो तो दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। हमारे चैनल का नाम है Rohit Haircut Tutorial. तो स्वागत है आप लोग का मेरे चैनल में। तो देखिए हमने स्टार्ट कर दिया है हमारा Blow dry. Blow dry के आप लोग को मैं बहुत ही बेस्ट टिप्स बताता हूँ जो कि आप लोग को बहुत ही ईजी कर देगा आप लोग को स्टाइलिंग करने में। तो वीडियो को पूरा लास्ट तक देखना, तभी आप लोग को पता चलेगा कि इसमें Blow dry किस तरह हमें करना है। तो सबसे पहले आप लोग ध्यान रखिए कि जब भी आप लोग स्टाइलिंग करेंगे, Blow dry करेंगे, आप लोग को रूट से एक बहुत ही अच्छी तरीके से पहले आप लोग को Blow dry कर लेना है। Then उसके बाद मिडल एरिया में, और उसके बाद आप लोग को अगर इंस में करना है तो इन में Blow dry करिए, आउट में करना है तो आउट कर्ल्स करिए। लेकिन जब भी आप लोग आउट कर्ल्स करेंगे तभी आप लोग को इन Blow dry करना ही है कंपलसरी, तभी आप लोग को एक आउट कर्ल्स का बहुत ही बेस्ट रिजल्ट मिलेगा। तो देखिए ये तो सिर्फ हम इन कर रहे हैं क्योंकि हमारा hair cut feather hair cut है। तो जैसे कि मैंने आप लोग को बताया कि रूट में हमें सबसे पहले Blow dry करना है। तो देखिए इस सेक्शन में आप लोग प्रॉपर तरीके से देखिए हमें किस तरह Blow dry कर रहे हैं। तो सबसे पहले देखिए हमने रूट में Blow dry कर लिया पूरे चारों तरफ से। Blow dry करने के बाद फिर धीरे धीरे हम आएंगे मिडल के एरिया पे, जो हमारा मिडल लेयर है उस पर हम Blow dry करेंगे। उसके बाद फिर हम आ जाते हैं हमारे जो एंड्स में, उसे हम अच्छी तरीके से इन में Blow dry करेंगे। उसके बाद अगर आप लोग आउट कर्ल्स कर रहे हो तो इसी को इन में करने के बाद आप लोग को आउट कर्ल्स करना है। तो ये बात हमेशा ध्यान रखिए कि जब भी आप लोग को आउट कर्ल्स करना है तो इन Blow dry करने के बाद ही आप लोग को आउट कर्ल्स करेंगे, तो ये आपको बहुत ही बेहतरीन सा आउट कर्ल्स का रिजल्ट मिलेगा। और अगर सिर्फ इन करना है फेदर कट के लिए तो आप लोग देखिए बस खाली इस तरह इन में करके और छोड़ सकते हैं। तो देखिए हमारा जो हेयर कट है feather with layer hair cut front to back तक, ये हेयर कट का वीडियो अपलोड हो चुका है, आप लोग जाके मैंने चैनल में देख सकते हो। मैंने जैसे कि आप लोग को बताया था कि आप लोग के लिए Blow dry का वीडियो लेकर आने वाला हूँ बहुत ही ईजी वे में इस हेयर कट का, तो मैं आप लोग के लिए ये वीडियो लेकर आ गया हूँ। तो चैनल पे अगर नए व्यूवर्स हो तो चैनल को जल्दी से सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को भी क्लिक करिए, क्योंकि मैं आप लोग के लिए इसी टाइप में और भी नए नए हेयर कट्स के वीडियो जो भी ट्रेंड में चल रहे हैं उस टाइप के वीडियो लाने की कोशिश कर रहा हूँ। तो जल्दी जल्दी फटाफट चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और वीडियो पसंद आए तो लाइक ज़रूर करना। और अगर आप लोग को किसी टाइप के क्वेश्चन हो या फिर कोई भी हेयर से रिलेटेड क्वेश्चन हो तो आप लोग मेरे Instagram आईडी पे मुझे मैसेज कर सकते हो। तो जल्दी से जाइए, डिस्क्रिप्शन में आप लोग को लिंक मिल जाएगा Instagram का, वहाँ पर जाकर आप लोग मुझे फॉलो कर सकते हो और मुझसे जो भी Haircut से रिलेटेड क्वेश्चन हो उसे पूछ सकते हो। और आपको वहाँ पे बहुत ही नए नए Haircuts के पोस्ट भी मिलेंगे, जिससे कि आप लोग को एक नए नए Haircuts के सजेशन मिलते जाएंगे। तो देखिए हमारा Blow dry कंप्लीट हो चुका है। Blow dry के बाद हमारे हेयर्स में जो शाइन आता है, जो लुक आता है, उसके बाद ही हमें पता चलता है कि हमारा Haircut कितना बेहतरीन, कितना बेस्ट हुआ है। तो देखिए जैसे कि मैं आप लोगों को बताया कि पहले रूट में Blow dry करना है, एकदम अच्छी तरीके से ध्यान रखते हुए कि हमारे क्लाइंट को स्कैल्प में हीट ना लगे। अगर आप लोग ने ज़्यादा नज़दीक से Blow dry किया तो उन्हें हीट लग सकता है, तो हीट का ना लगे उसको ध्यान में रखते हुए आप लोग को Blow dry करना है। और उसके बाद में फिर मिडल एरिया को हमें स्ट्रेट में Blow dry करने के बाद फिर उसे इन में हमें Blow dry करके हमारा स्टाइलिंग कंप्लीट करना है। तो देखिए आप लोग देख सकते हो कि कितना बेस्ट हम लोग को रिजल्ट मिलते जा रहा है। तो इस Haircut का वीडियो अगर आप लोग को देखना है तो मेरे चैनल में जाइए, आप लोग को इस Haircut का वीडियो मिल जाएगा। आप लोग Haircut का वीडियोस प्रॉपर तरीके से देखिए, बहुत ही ईजी वे में Haircut का वीडियो बताया गया है। जब भी आप लोग कोई Haircut करो तो ध्यान में रखिए कि शैम्पू और कंडीशनर करने के बाद ही करो, वरना आप लोग जब भी स्टाइलिंग करेंगे, Blow dry करेंगे तो आप लोग को प्रॉपर रिजल्ट नहीं मिलेगा, एक अच्छा शाइन नहीं आएगा, क्योंकि हेयर्स में डस्ट होंगे तो आप लोग को बेहतरीन लुक नहीं मिल पाएगा और Haircut का भी ग्रिपिंग आप लोग प्रॉपर नहीं कर पाओगे। तो ध्यान रखिए जब भी आप लोग Haircut करेंगे शैम्पू कंडीशनर करना बहुत ज़्यादा कंपलसरी है। और Haircut होने के बाद हो सके तो आप लोग सीरम का यूज़ करिए, जिससे कि हेयर्स थोड़ा मॉइस्चर हो जाए और बहुत ही बेहतरीन सा शाइन आ जाता है हमारे सीरम से। तो सीरम आप लोग कोई भी कंपनी का यूज़ कर सकते हो। अगर मैं आप लोग को सजेस्ट करूँ तो आप लोग स्ट्रिक्स का सीरम यूज़ करिए, जो कि बहुत ही बेहतरीन रिजल्ट आता है। तो देखिए हमारा Blow dry कंप्लीट हो चुका है। अब आप लोग देखिए कि हमारा जो Haircut था वो किस टाइप में हुआ होगा। तो जल्दी से जाइए, अगर Haircut का वीडियो नहीं देखे हो तो जाकर उसे भी देखिए। पूरा प्रॉपर तरीके से मैंने उसमें आप लोग को step by step, section by section पूरा वेयर Haircut का वीडियो उसमें बताया गया है। तो देखिए हमारा जो लेयर्स था दोनों अच्छी तरीके से Blow dry हो चुके हैं। अब हम फ्रंट में आ चुके हैं हमारे फ्लिक्स को Blow dry करने के लिए। तो फ्लिक्स को Blow dry करने के लिए सबसे पहले आप लोग ऊपर से जो हमारा रूट का एरिया है उसे Blow dry करेंगे। हीट थोड़ा कम रखेंगे टेम्परेचर में, वरना उनके स्कैल्प में हीट लग सकता है। Then उसके बाद में दोनों साइड से हमें लेफ़्ट और राइट दोनों साइड से सेक्शंस को अच्छी तरीके से Blow dry करना है, जो भी वेव्स वगैरह पूरी तरीके से क्लीन हो जाए। Then उसके बाद हमें इसे करना है इन में, और इन करने के बाद फिर हमें इसे आउट में भी करना है। तो जब भी हम लोग फ्लिक्स को Blow dry करेंगे तो उसे इन और आउट दोनों साइड करेंगे। देखिए हमने इसे किया अभी आउट, जिससे कि हमें एक बहुत ही बेहतरीन सा बाउंसी फॉल मिलेगा और एक बेस्ट रिजल्ट दिखेगा हमारे फॉल्स में। तो जब भी Haircut करिए तो ध्यान रखिए कि आप लोग का फ्लिक्स बहुत ही प्रॉपर तरीके से कट होना चाहिए, क्योंकि हमारा जो फ्लिक्स है वो हमारे हेयर कट को प्रेजेंट करता है। तो स्टाइलिंग और कट दोनों ही बहुत ही प्रॉपर तरीके से हुआ होना चाहिए, जिससे कि आप लोग को एक अच्छा सा रिजल्ट मिले और आप लोग का क्लाइंट जो है वो आपके हेयर कट से हैप्पी हो सके। तो देखिए कितना बेहतरीन फेस फ्रेमिंग लुक आया है। तो इसे ही फॉलो करिए। आप लोग शॉर्ट Haircut में भी इसे कर सकते हैं, या अगर आप लोग को लॉन्ग चाहिए तो लॉन्ग Haircut में भी आप लोग इस Haircut का यूज़ कर सकते हो। तो देखिए Haircut करने के बाद हम इसमें थोड़ा सा नोचिंग देंगे। नोचिंग से हमारे जो हेयर्स है वो हेयर्स के जो भी अनइवन हेयर्स होंगे वो निकल जाएंगे और एक बहुत ही नेचुरल सा हमारे Haircut में फील आ जाता है। तो जब भी आप लोग Haircut करिए, रीचेकिंग करिए और नोचिंग करना ज़रूर। तो देखिए हमारा Haircut जाकर आप लोग हमारे चैनल में, और अगर चैनल पर नए हो तो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को भी क्लिक करिए, क्योंकि अभी बहुत सारे हेयर कट्स के वीडियोस आने वाले हैं। और हमारे Haircut से रिलेटेड जो भी हेयर ट्रीटमेंट के वीडियोस देखना चाहते हो तो जाइए चैनल में, आप लोग को हेयर स्पा के वीडियो, हेयर डैंड्रफ ट्रीटमेंट के वीडियो, या फिर आप लोग को किसी भी टाइप के स्मूथ, स्ट्रेट, कैराटीन, जिस टाइप के वीडियोस चाहिए आप लोग को हमारे haircuts, Rohit haircuts tutorials के चैनल पे पूरी तरीके से आप लोग को इजी वे में मिल जाएंगे, जिसमें आप लोग को बहुत ही अच्छी तरीके से पूरा प्रोसेस बताया गया है। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अपना ख्याल रखिए।